जी वीवर्स कैसी हैं आप सब? मुझे अमीद है आप सब कहरे अची होंगे आज एक नियम मौज़ू के साथ हाजरे खिदमत है आज का हमारा मौज़ू है औरल मैडिसन्स औरल मैडिसन्स वो अद्वियात है जो हम मुझे जरीए मुझे त्रिक एकार से इस्तिमाल करती है जिन में गोलिया हैं, कैपसूल्स हैं, ड्रॉप्स हैं, सीरिप्स हैं ऐसी तमाम अद्वियात जो हम मुझे जरीए इस्तिमाल करती हैं वो मुझे त्रिकों से इस्तिमाल करवाई जाती है जैसे कि कुछ टैबलेट्स खाये जाती हैं, कुछ जबान के नीचे रखी जाती हैं, कुछ कैपसुल खाये जाती हैं, कुछ बतोरे इन्हेलर इस्तमाल किये जाती हैं तो ऐसे तमाम अद्वियाद जो हम मूँ के जरीय लेती हैं, उनका बगपर और सही इस्तमाल, उनकी मकमल तासीर और हम सब की हिफाज़त के लिए बहुत जरूरी है ताहम कुछ ऐसे मराहल है जिन पर अमल करके इस बात को यकीनी बनाया जा सकता है कि वो मैडिसन्स हम बकाईगी से और सही दरीके से इस्तमाल कर रहे हैं इनकामल में सबसे जरूरी और एहम बात ये है कि सफाई सुत्राई का कास क्या रखें सबसे पहले अपनी हाथों को अची तरह दूएं और फिर दवाई के इस्तमाल करें हदायत के मताबिक दवाई को जखीरा करते वक्त सूरज की रोशनी से दूर रखें और बचों की पहुंच से दूर रखें दवाई को खुश्क और ठंडी जगा पर रखें जब मैडिसन्स इस्तमाल करती हैं तो सबसे पहले उसका लेबल चेक करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि आप को राक सही और वक्त पर ले रहे हैं अदवियात इस्तमाल करते वक्त इस बात को ज़रूर देखें कि आप जिस तरह आप को कही गई है आप उसी तरह ले रहे हैं अगर खाने से पहले कहा गया है तो आप खाने से आदा गंटा पहले लें और अगर बात कहा गया है तो इसमें तकरीबन खाना खाने के बाद आदे गंटे से लेकर दू गंटे के बाद तक आप दवाई खा सकती है। मैडिसन खाने के बाद अगर आपको कोई अलर्जिक रियक्शन होता है तो आपने डॉक्टर से ज़रूर रुजूर करें इसके इलावा आप मैडिसन की एक्सपारी लाजमी चेक करें दुवाई को मेलियर करने के लिए उसमें मुझूद कप या चमच का इस्तमाल करें ग्रेलु चमच का इस्तमाल ना करें और गोले ये कैपसुल खाते हुए पांध का इस्तमाल करें गोले तब तक ना चुपाएं जब तक आपको उसके चुपाने का नहीं कहा गया और एक सबसे जरूरी बात कि आप जब भी बच्चों को जैसे माई घर में सीरप देती हैं तो जब एक दफा आप उसे खोल लेती हैं तो उसे जादा से जादा पांध से साथ देता कि इस्तमाल करें उसके बाद उसको इस्तमाल ना करें क्योंकि जब आप खूल लेती हैं तो इसको एक महा तक या 6 मा तक जैसा की कहा जाता है कि सीरयप्स की शेलफ क्षाप शे महा तक है क्या साथ महा तक है तो ऐसा नहीं है कोलने के बाद ayed बूस जादा से जादा पॉन से साधिय तक इस्त्माख किया जा सकता है कुछ भी बचें, दूसरों को भी बचाएं, अपना बहुत सारा क्याल रखेगा नेक दुमाँ के साथ